दोस्तों, हम जो कुछ भी चीज़ बार बार करते हैं और उसे एंजॉय करते हैं और हमें उससे हैप्पीनेस मिलती है तो वह हमारे मन को उस चीज़ के लिए और सेंसिटिव बना देता है। इसी फिनोमिनन को द इंसेंटिव सेंसिटाइजेशन इफेक्ट कहते हैं। 1993 में रॉबिन्सन और बेरिज ने इस पर रिसर्च पब्लिश की। उन्होंने इस थियरी की शुरुआत एक ड्रग एडिक्शन से की। काफी साइंटिस्ट ने इस पर रिसर्च की है और बताया है कि हम जब भी किसी फेवरेट चीज को एक्सपीरियंस करते हैं तो हमेशा हमारा माइंड उस एक्सपीरियंस के प्रति ज्यादा सेंसिटिव हो जाता है और फिर हम उस चीज को बार बार करने की हैबिट डेवलप कर लेते हैं। तो दोस्तों, ये कभी कभी नेगेटिव भी इफेक्ट डाल सकता है और गलत आदतें भी बना लेता है। जैसे आपको मूवी देखना पसंद है और आप अगर रोज रोज मूवी देखना चालू करोगे तो आपका टाइम और एनर्जी दोनों वेस्ट होगा। दोस्तों, मैं खुद उस जोन से निकला हूँ इसलिए मुझे पता है। और वहीं आप एक हेल्थी लाइफस्टाइल डेवलप करना चाहते हो और आप जिम जाएंगे तो आपको उससे खुशी मिलेगी और आप वो हैबिट डेवलप करेंगे, जो कि आपकी लाइफ के लिए ये बेहतर डिसीजन होगा। तो दोस्तों, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। हम ऐसे ही SelfImprovement वीडियोस आपके लिए लाते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then as always keep learning, हमेशा सीखते रहे, खुद को बेहतर बनाते रहे। Thank you so much.